हेलो बच्चों, आपके अपने YouTube channel R N education foundation में आपका स्वागत है। मैं दिनेश कुमार। आपको हम पढ़ा रहे थे कि दो चरों वाले रैखिक समीकरण जो आपके सामने देख रहे हैं कि हमने लगा हुआ है, इसमें आप पढ़ चुके हो, अच्छे से समझ चुके हो। प्रश्नावली 3.1 एक्सरसाइज हम सॉल्व कर रहे हैं। इसमें कुछ क्वेश्चन है, चार नंबर क्वेश्चन तक हम पिछले लेक्चर में पढ़ ही चुके थे, उसको अच्छे से समझ चुके थे, जिनको आपने समझा था अच्छे तरीके से और हमने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था। पेपर में क्वेश्चन उसका आ, आता भी है, कभी कभी नहीं पूछा लेकिन अक्सर आ जाता है। तो आइए उसके आगे कुछ क्वेश्चन उसको हम सॉल्व करते हैं। चलिए देखिए, चार नंबर क्वेश्चन तक हम कर ही चुके थे। पाँच नंबर क्या है, ये थ्योरी मॉडल है, तो यानी क्या व्यवहारिक जीवन में कैसे इसका प्रयोग किया जाता है वो दिया गया, उनको हम सॉल्व करते हैं, इनको पढ़ते हैं और समीकरण बनाते हैं, फिर कैसे सॉल्व करते हैं। तो देखो ये क्या है, दो चर वाले रैखिक समीकरण। चलो इसको और ऊपर कर देते हैं और इसके बाद हम पढ़ते हैं और फिर समझते हैं। कह रहा है कि एक क्या है, एक आयताकार क्या है, बाग है। कि अगर हम देखते हैं कि एक आयताकार क्या है, बाग है। अगर एक आयताकार बाग है जिसकी लंबाई चौड़ाई से चार मीटर अधिक है, यानी एक आयताकार बाग है जिसकी लंबाई जो है चौड़ाई से चार मीटर अधिक है, यदि इसका अर्ध परिमाप छत्तीस है तो बाग की बीमाएँ ज्ञात कर। बीमाएँ ज्ञात करने का मतलब होता है लंबाई और चौड़ाई, क्योंकि आयत में दो ही चीज होता है। तो चलिए एक हम फिगर आपको बताते हैं बना के। ऐसे सपोज कर लो ये कैसा है, एक आयताकार बाग है। अगर आयताकार बाग है तो इसमें अगर हम बात करते हैं तो दो चीजें, एक लंबाई होगी दूसरी चौड़ाई होगी। तो ये जैसा कह रहा है वैसा हम मान लेंगे। तो इन्होंने लंबाई चौड़ाई से चार मीटर अधिक है, तो मान लेते हैं यहाँ पर सबसे पहला कि माना आयताकार कार बाग की चौड़ाई, क्योंकि कह रहा है लंबाई चौड़ाई से चार मीटर, तो आपको सबसे पहले चौड़ाई मानना पड़ेगा। तो ये चौड़ाई कितना है कि अगर चौड़ाई मान लें तो ये कितना x मीटर है। M का मतलब क्या होता है, मीटर होता है। और फिर मान लीजिए इसकी चौड़ाई कितना हो जाएगा कि लंबाई, चौड़ाई तो हमारे पास पता ही है, तो इसकी हम लंबाई कितना मान लें, यानी इसकी लंबाई जो होगी वो y मीटर हो जाएगा, क्योंकि हमें आपको बताया गया कि टू वेरिएबल से मानना है, एक वेरिएबल नहीं मानना है। मतलब हमने क्या माना कि यहाँ से यहाँ तक इसको x मान ले, ये चौड़ाई हो गई, ठीक, और ये क्या हो जाएगा कि इसकी लंबाई ये यहाँ से यहाँ तक होगा अगर ये आयताकार था तो लंबाई और चौड़ाई हमें पता है, आप वैसे भी निकाल सकते हो, ऐसे कोई दिक्कत नहीं। अगर आप निकालना चाहो तो ऐसे भी x भी मान सकते हो, ऐसा कोई दिक्कत नहीं कि आप लंबाई को x मानिए चौड़ाई को y मानिए, जैसा आपको उचित पड़े वैसा आप मान सकते हो। इसमें लिखा आयताकार चौड़ाई x माना और लंबाई y मान लिया, तो चौड़ाई को भी यक्स मान सकते हो, लंबाई को वाई मान लिया, या लंबाई को यक्स मान ले, वाई को हम चौड़ाई को वाई मान ले, उसमें कोई दिक्कत नहीं, बट जैसे क्वेश्चन कहा जाए वैसे करिए। चलिए इसमें दो शर्त दी गई, तो पहली शर्त आते हैं, लिखा है प्रथम शर्त इसको बोलते हैं। जैसे क्या लिखा हुआ है उसको पढ़ो, क्या कह रहा है, आयताकार बाग की चौड़ाई, बाग की लंबाई चौड़ाई से चार मीटर कितना है, अधिक है। यानी इसमें दिया गया है कि इसकी लंबाई जो चौड़ाई से चार मीटर अधिक है। तो हम क्या लिख सकते हैं, अगर हम शर्त की बात करें, सिंपल छोटे में लिख देते हैं। ये क्या लिखा हो, लंबाई जो लिखी है उसकी चौड़ाई से कितना है, अगर हम चौड़ाई मान लें तो चौड़ाई से कितना, चार मीटर अधिक है, ये है, ठीक है। और जैसे अभी हमने कहा अगर आप ऐसे चेंज करके लगाओगे तब भी कोई दिक्कत नहीं। देखो अगर इसको ऐसे मान लें, दोनों पे हमने ऐसे माना था, लेकिन अगर हम इसको लंबाई मान लेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं। अगर आप इसमें मान लीजिए कि इसकी क्या हो, ये लंबाई हो, तब भी कोई दिक्कत नहीं। और इसको क्या मान लो, चौड़ाई मान लो। जैसे हमने कहा दोनों पे बनाएंगे कोई ऐसी दिक्कत नहीं कि इसमें क्या होगा, गलत होगा, जो आपको मन के वैसे मान लो। तो हमने इसकी लंबाई कितनी दी गई, देखो यक्स मान लिया और चौड़ाई कितना दिया गया, वाई दिया गया और प्लस फोर हो गया। आप क्या करो, इसको लेफ्ट साइड ले आए या वाई को, तो यक्स माइनस वाई इक्वल कितना, फोर हो जाएगा, इक्वेशन फर्स्ट। ये प्रथम कंडीशन इन्होंने कहा था, प्रथम कंडीशन को हमने क्या किया, पार कर लिया। फिर द्वितीय कंडीशन का का अर्ध परिमाप छत्तीस है, यानी आयताकार बाग का अर्ध परिमाप। तो देखो दिया गया है कि आयताकार, आयताकार बाग का अर्ध परिमाप, अभी बताते हैं अर्ध परिमाप क्या होता है। अर्ध परिमाप कितना है, बराबर कितना है, छत्तीस है, ये आपके सामने लिखा हुआ है। तो आयत का परिमाप कितना होता है, आयत का अगर बात करें, आयत का परिमाप अगर हम इसको बात करते हैं तो इसका जो परिमाप होता है टू एल प्लस बी, मतलब लंबाई प्लस चौड़ाई होता है। तो आधा कितना होगा, अगर आप आधा निकालोगे तो आधा अर्ध परिमाप कितना होगा, दो से भाग कर दो, टू एल प्लस बी और बाई कितना टू, अगर डिवाइड कर दोगे तो एल प्लस कितना बी आ जाएगा। अगर हम बात करें, कह रहा है आयताकार बाग का अर्ध परिमाप, तो अर्ध परिमाप कितना, एल प्लस बी का मतलब होता है लंबाई प्लस चौड़ाई। तो आप ऐसे याद रखना इसको, इस पे आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ये वैसे ही आपका रब के लिए है। अब इसका कितना दिया गया, तो लंबाई कितना एक्स लिखिए और चौड़ाई कितना लिखिए वाई बराबर कितना छत्तीस, समीकरण दो बन गया। तो हमने केवल अभी जो पढ़ा क्वेश्चन को सॉल्व करें वो ग्राफीय मेथड, तो इसको भी हम क्या ग्राफीय मेथड से सॉल्व करेंगे और इसको का जो आंसर होगा वो देते हैं। चलिए फिर सॉल्व करते हैं इनका जितना है, तो सॉल्व करो, दो इक्वेशन है, दोनों के लिए एक क्या करते हैं टेबल बनाते हैं दो दो।
देखो समीकरण कितना है, अगर आप जानते हो समीकरण आपको अभी मालूम था कितना था, x माइनस वाई बराबर कितना, फोर था। तो जैसे पीछे वाले हमने पढ़ा था चार नंबर क्वेश्चन में, सेम वैसे ही आपको करना है, तो कोई इसमें अंतर नहीं है। तो चलिए रखते हैं, ये x, ये y और ये क्या हो जाएगा, बिंदु हो जाएगा। तो सबसे पहले x की वैल्यू रखो जीरो, तो माइनस कितना, जीरो माइनस हो जाएगा y, तो फोर, तो ये माइनस फोर हो जाएगा। Y की वैल्यू जीरो रखो तो ये कितना, फोर दे देगा। तो हम लिख सकते हैं जीरो कामा कितना, माइनस फोर, और ये फोर कामा जीरो। यह सबसे आसान मेथड है और जिनको आसानी से हम क्या करते हैं, सॉल्व कर लेते हैं। और जो मेथड है, इसके कई मेथड है, लेकिन हम आपको सबसे आसान मेथड बता रहे हैं जिनको आसानी से सॉल्व कर लेंगे। चलिए फिर इसके बाद देखते हैं, इनको ऐसे खींच दो, ये रेखा ऐसे खींच दो और इसको ऐसे खींच दो, ये ऐसे खींच दिया। पर हमें दूसरा समीकरण कितना लिखा हुआ x प्लस वाई इक्वल छत्तीस, तो इनको भी लिखते हैं। तो लिखो x x कि x और प्लस वाई इक्वल कितना, छत्तीस। तो यहाँ x हो जाएगा, यहाँ y हो जाएगा, यहाँ पर क्या आ जाएगा कि बिंदु हो जाएगा। अगर बिंदु ले लेते हैं तो सबसे पहले x की वैल्यू जीरो लो, जब x की वैल्यू जीरो हो जाएगा तो y की वैल्यू कितना, छत्तीस। और y की वैल्यू जीरो ले लिया तो x की वैल्यू कितना, छत्तीस, क्योंकि y जीरो तो x बराबर छत्तीस, तो जीरो कामा कितना, छत्तीस हो जाएगा। और इसको लिख सकते हैं कि छत्तीस कामा कितना, जीरो हो जाएगा। ये हमारे पास दोनों बिंदु चले आ गए जो हमें चाहिए था, तो दोनों बिंदु आ गए। अब आ गए तो इनको क्या करिए, ग्राफीय विधि से सॉल्व करिए। जैसे पीछे सॉल्व करते थे सेम वही मेथड है, कोई नया मेथड नहीं अप्लाई करना है कि कोई नया मेथड आपको अप्लाई करना है। तो चलिए ग्राफ बनाते हैं और इनको फिर सॉल्व करते हैं। बिंदु आपके सामने है, जब बिंदु सामने है तो कोई दिक्कत ही नहीं है। ये आप देखोगे कि इस स्थिति में अगर हम सबसे पहले देखें कि हमारे पास कैसे नंबर लिए जाए, क्योंकि नंबर यहाँ पे चार है, माइनस चार, चार है, इसके बाद छत्तीस है। अब ऐसे अगर हम छत्तीस तक लिखते जाएंगे तो हमारे लिखते हुए क्या बहुत ही कम पड़ेगा जगह, क्योंकि कॉपी जो होती है छत्तीस सेमी की नहीं होती कि छत्तीस सेमी एक एक सेमी लगाते हैं। तो ऐसे नंबर पे ले लें जो इनके फैक्टर में आते हो, जैसे चार नौ छत्तीस, तो चार चार के नंबर में लिखते चले जाओ। अगर हम चार चार के नंबर में लिखते हैं तो देखो चार, ये हो जाएगा चार, फिर आठ, फिर बारह, फिर सोलह, फिर कितना बीस, फिर कितना चौबीस, फिर अट्ठाईस, फिर कितना बत्तीस और लास्ट में कितना छत्तीस। वाई एक्सिस पे जाएंगे क्योंकि चार चार के अंतर अंतर सेम होने चाहिए। जैसे चार का पहाड़ा है वही पढ़ते चार एक के चार दो चार तीन बारह, चार चौसौ चार पाँच छः बीस, चार छः चौबीस, चार सात अट्ठाईस, चार आठ बत्तीस, छत्तीस तक जाना है। क्यों? क्योंकि वहां पर देखो लास्ट में छत्तीस दिया। ऐसे वाई एक्सिस पे तो ये गए चार पे, फिर चार आठ हो जाएगा, फिर देखो बारह, फिर सोलह, फिर कितना? बीस, फिर चौबीस, फिर कितना? अट्ठाईस, फिर कितना? बत्तीस, और लास्ट में थोड़ा सा ऊपर कर दो, यहीं पे ये कितना हो जाएगा? ब्लैक से लिख दे रहे हैं, चलो। जब ब्लैक से लिखेंगे तो ये कितना हो जाएगा? छत्तीस। ये हमें पता चल चुका। अब ये पता चल चुका, लेकिन एक पॉइंट इस पे ज़ीरो कामा माइनस फोर है तो हमें यहाँ पे भी लेना पड़ेगा कि ज़ीरो कामा कितना? माइनस फोर, क्योंकि इस पे जब ले लेंगे ये हो जाएगा माइनस फोर होगा, और फिर ले लेंगे माइनस एट, इस दिशा में चलेंगे तो माइनस फोर और माइनस कितना एट हो जाएगा और माइनस ट्वेल्व, ये वाई एक्सिस वो एक्स एक्सिस और ये कितना वाई डैश हो गया, ये पता। तो जीरो कामा माइनस फोर कहाँ पे मिलेगा आपको ये लिख दिया हमने, और फोर कामा जीरो ये यहाँ पे है, ये लिखा हुआ है फोर कामा जीरो। पट्टी उठाओ और दोनों को रेखाएं जाते हुए क्या करो, इसको खींच दीजिए। जब आप रेखा खींचोगे तो ये कैसी रेखा दिखेगी, ऐसे तो जाएगी, ये ऐसे चाहे जितनी लंबी रेखा खींच दो उससे कोई मतलब नहीं। दूसरी रेखा देखो छत्तीस लिखा हुआ है, तो आपने देखा कि अगर छत्तीस लिखा हुआ है तो ये कहाँ पे मिलेगा, यहीं यहीं पे मिल जाएगा। तो ये जीरो कामा कितना छत्तीस, और इस पर आ जाते हैं तो ये देखो कितना छत्तीस कामा जीरो आ गया। अगर ये छत्तीस कामा जीरो आ गया तो आप इनसे क्या करें, रेखा खींचिए और इनको ऐसे, तो ये वाली ब्लैक चलो खींचते हैं इसको। अगर ब्लैक लाइन से खींचते हैं तो आप देखो कैसे गई, ये चली गई। अब आप ध्यान से देखोगे ये रेखाएं कहाँ कट कर रही, जहाँ कट कर रही वहीं पे आंसर हो जाएगा। तो देखो अगर इसको एक सेकेंड, डॉटेड लाइन इसमें है नहीं, अगर हम खींचेंगे तो ये रेखा कहाँ पे आ रही, सीधी देखो, अगर यहाँ से देखोगे सीधी रेखा कहाँ पे आएगी, ये जहाँ सीधी रेखा आएगी वहीं पे आप मिला दीजिए। ये सीधी रेखा किस पे, इस पे आ गई, और यहाँ से खींचेंगे तो ये किस पे जाएगी, सोलह पे। तो जहाँ पे जा रही एक्स एक्सिस पे डाले, ये इसी पे आ रही, तो इसका कोऑर्डिनेट कितना, पहले बीस और फिर कामा कितना सोलह आ गया। ये इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। बट आंसर कैसे इसको पता चला, तो चेक करने के लिए इसी पे रख दीजिए। x का मान 20 रखो, यानी x माइनस वाई बराबर कितना फोर था, तो x का मान 20 माइनस सोलह बराबर कितना चार, ये तो सेटिस्फाई हो गया। दूसरे वाले पे रखो, x प्लस वाई इक्वल छत्तीस लिखा हुआ है, तो 20 प्लस कितना सोलह बराबर कितना छत्तीस, इसीलिए इसका आंसर करेक्ट हो गया कि हमारा आंसर इतने आएगा, बीस का सोलह आएगा। बीस का सोलह आने का मतलब क्या होगा कि हम लिखेंगे आयताकार बाग की कितनी होगी, आयताकार आयताकार बाग की अगर हम लंबाई की बात करें कि लंबाई कितना होगा, x बराबर कितना हो जाएगा, बोलो 20 मीटर, ये इतना हो जाएगा। और इसकी चौड़ाई कितनी है, आपने अभी पढ़ा कि चौड़ाई कितना है। अगर चौड़ाई की बात करते हैं, ये y है तो y बराबर कितना, 16 मीटर। ये इसका क्या होगा, आंसर हो जाएगा जो हमसे पूछ रहा था। तो ऐसे आपको थ्योरी मॉडल क्वेश्चन मिलते तो आप सॉल्व करिएगा। चलिए इनको आप नोट कर लीजिए, नोट करना है। ठीक, अब इसको हम रफ कर देते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फिर देखते हैं कि अगला क्वेश्चन क्या करता है। सारे आसान क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा आपको टिपिकल नहीं है कि आपको परेशान होने। चलिए छः नंबर क्वेश्चन है, लिखा हुआ है छः नंबर क्वेश्चन में, एक रैखिक समीकरण टू एक्स और प्लस थ्री वाई और माइनस एट बराबर जीरो दी गई है। दो चरों वाले एक ऐसी और रैखिक समीकरण, कह रहा है दो चरों वाले एक और ऐसे रैखिक समीकरण लिखिए ताकि प्राप्त यु-, प्राप्त युग्म ज्यामितीय रूप से जैसा कि प्रतिच्छेद करती हैं। और दूसरा कह रहा है कि समांतर रेखाएँ हो जाए, और तीसरा कैसा हो जाए, संपाती हो जाए। यानी इसी के जैसा दूसरी रेखाएँ आपको खींचना है, यानी जैसे ये है ऐसे रेखाएँ खींची जाए, बट वो क्या करती है, प्रतिच्छेद करती हो। तो चलिए सबसे पहला सॉल्व करते हैं, हमें इसमें कुछ नहीं करना है। अगर हमें खींचना है प्रतिच्छेद, प्रतिच्छेद करती रेखा। अगर प्रतिच्छेद रेखा में आपने पढ़ा था कंडीशन क्या हो कि A one by A two और not equal to B one by क्या हो बी टू, ये आपस में अगर बराबर नहीं होते हैं तभी परिच्छेद करते। तो ऐसा क्या कर दे कि ये परिच्छेद ना करे, ऐसा समझ में? तो परिच्छेद ना करे तो हमें इसी गिनती में चेंज कर लीजिए। जैसे ये लिखा हुआ है तो ये टू एक्स लिखा हुआ है तो टू एक्स के स्थान पे क्या कर दीजिए, यहाँ पर ये थ्री एक्स कर दीजिए, ठीक। और आप क्या कर दीजिए, या ऐसे भी कर सकते हैं कि एक ही चेंज केवल कर दीजिए। ये टू एक्स लिखा हुआ है तो ये टू एक्स लिख दीजिए और यहाँ पर कितना लिखो थ्री वाई, और इसको एट लिखा हुआ है तो एट लिखा रहने दीजिए, या आप इसी का दुगना भी कर सकते हो, तब भी आपस में क्या होंगे, समान होंगे। कैसे हो जाएँगे कंपेयर करके एक बार देखो, ये टू बाई टू होगा और ये हो जाएगा थ्री बाई कितना माइनस थ्री, और माइनस एट बाई कितना, माइनस एट हो गया। ये दो से दो कट गए, ये इससे कट गए, ये इससे कट गया और ये एक। तो आपने देखा कितना बना। अगर हम देखते हैं, आपको प्रूफ भी दिखा रहे हैं, वन माइनस वन और ये कितना वन, तो ये दोनों आपस में क्या है, बराबर नहीं है ना, यही तो कहा गया था कंडीशन में। अगर ये दोनों आपस में बराबर नहीं है तो वो रेखा क्या एक दूसरे को परिच्छेद करेंगे, तो ये परिच्छेद करती हुई रेखाएँ, अर्थात आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ये जो आंसर होगा वो ये वाला पार्ट होगा, यही हमारा क्या आंसर हो गया जो आपसे पूछ रहा था। तो माइनस चिन्ह कर दोगे तब भी हो जाएगा, या और कुछ करना चाहें वो भी हम कर सकते हैं। जैसे इसी में हम दूना करना चाहें तो दूना भी कर सकते हैं। हम इन्हीं को ऐसे भी लिख सकते हैं इस समीकरण को कि फोर एक्स और माइनस सिक्स वाई, बस समान चिन्ह मत रखिएगा, और कितना हो जाएगा, आठ दूनी सोलह बराबर जीरो। ये कंफर्म है क्योंकि टू से दो दूनी चार और तीन दूनी छः, माइनस एक बटा दो आ जाएगा, वो आठ दूनी सोलह आएगा, बट बराबर नहीं होगा, इसीलिए क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। तो बस आपको कुछ नहीं करना है, ये समीकरण लिखना था, ठीक। आप चलिए नोट कर लिए होंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। ये परिच्छेद का तो हो गया। फिर इसके बाद इसमें कहा गया था समांतर, दूसरा क्या कहा गया था कि samantarrekha. अगर samantarrekha निकालना है तो आप क्या करोगे, कुछ नहीं, क्योंकि कंडीशन क्या बताया गया था, A one by A two और बराबर B one by B two, B one by B two not equal to C one by C two, यानी ये दोनों आपस में बराबर, बट सी वन और सी टू आपस में बराबर नहीं होने चाहिए। तो क्या करेंगे हम, हमें दोनों को बराबर करना है तो इन्हें में दुगना कर दो, और दुगना कर दोगे तो ये कितना हो जाएगा फोर एक्स और प्लस कितना, ये हो जाएगा सिक्स वाई, और इनको आपको चेंज करना है क्योंकि ये बराबर नहीं होने चाहिए, तो चिन्ह क्या कर दीजिए, बदल दीजिए, और तो ये चिन्ह बदल देंगे तो ये आठ दूनी सोलह। अब आप देखोगे ये दोनों तो बराबर होंगे, जैसे इसका करोगे इन दोनों पे तो देखो टू बाई फोर और ये निकालेंगे थ्री बाई सिक्स और ये हो जाएगा माइनस एट बाई कितना सिक्सटीन। इसको काटो एक बट दो आ जाएगा, ये काटेंगे दो आएगा, ये काटेंगे तो दो आएगा, तो वन बाई टू और वन बाई टू हो जाएगा equal minus one by two. आप यही कहोगे कि ये दोनों तो बराबर हैं बट ये वाले आपस में क्या है बराबर नहीं क्योंकि माइनस लगा हुआ है, इसलिए क्या है समांतर है। तो समांतर का हमने क्या प्राप्त कर लिया, आपका आंसर जैसे का तैसे आ गया। चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं कि नेक्स्ट क्या कह रहा है कि इसी में कंडीशन है। थर्ड नंबर क्या है, कहा गया है कि संगाम संपाती है। अगर ये संपाती रेखा है तो कैसे होगी, तो संपाती रेखा में आपने पढ़ा था, क्या पढ़ा था कि अगर कोई भी रेखा मिल जाए तो वो हमेशा क्या होती है, तीनों कंडीशन आपस में बराबर हो। इसी का दुगना कर दो, चाहे तीन गुना कर दो, चाहे चार गुना कर दो, आंसर आ जाएगा। अगर चार गुना करें तो कितना हो जाएगा, चार दूनी आठ एक्स हो जाएगा, चार तिहाई बारह एक्स।
बारह वाई हो जाएगा और चार अठे कितना, बत्तीस बराबर ज़ीरो। कंपेयर करके देखोगे तो टू बाई एट हो जाएगा और थ्री बाई कितना, ये ट्वेल्व हो जाएगा और माइनस एट बाई कितना, चिन्ह को कभी मत चेंज करना, गलत हो जाएगा। देखो दो चौक आठ और तीन चौक बारह और आठ चौक बत्तीस और माइनस माइनस प्लस, तो देखो बराबर आया वन बाई फोर और वन बाई फोर और वन बाई फोर, ये सब समान आ गए। जब इसमें समान आ गए तो हमेशा हम क्या कर सकते हैं कि ये संपाती रेखाएँ होंगी, तो ये बता देगा कंडीशन होता है। तो यही चीज़ करना था, उसी के समानता दूसरी रेखा, लेकिन कैसे कंडीशन होने चाहिए वो आपके सामने दिया गया, वही कंडीशन का हम फॉलो करते हुए प्राप्त कर लिए। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसको आपने लिख लिया होगा और बता देते हैं, आप तो सॉल्व कर सकते हैं, अब इतनी महारत है आप हासिल कर लिए होंगे। कह रहा है कि समीकरण x minus y plus one लिखा गया है सात नंबर कि x माइनस वाई और प्लस वन बराबर ज़ीरो, और दूसरा लिखा गया three x plus two y और माइनस बारह बराबर ज़ीरो, ऐसे लिखा हुआ का ग्राफ खींचिए और x अक्ष इन रेखाओं को बने त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक ज्ञात कीजिए और फिर कह रहा है कि त्रिभुजाकार पटल को छायांकित कीजिए। तो जैसे अभी हमने पीछे पढ़ाया था सेम वही है, ग्राफीय विश्लेषण को हल करना है। तो आप देखोगे जब एक्स एक्सिस के राइट साइड, क्योंकि एक्स अक्ष कह रहा है यहाँ पर, तो एक्स अक्ष के राइट साइड जो आपका अक्ष कट करेगा उसी से क्या करना है, एक्स अक्ष वाई अक्ष को मिला देना है। जब मिला देने पे एक त्रिभुज बन जाएगा, तो त्रिभुज बनने पर जो पॉइंट दिखेंगे उसी पॉइंट को आपको लिख देना है और छायांकित कर देना है, आंसर हो जाएगा। तो जैसे हमने बताया था इसके पहले वाला क्वेश्चन, यानी ये वाला क्वेश्चन सात नंबर पाँच नंबर जैसे बताया था या चार नंबर जैसे बताया, सेम वैसे ही क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। आराम से सॉल्व कर लीजिएगा और कोई प्रॉब्लम आपको नहीं। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम होती है तो कमेंट्स बॉक्स ज़रूर आपके पास एक मैसेज है जो हमारे पास ज़रूर आप भेजिए कि आपको नहीं समझ में आया या हम नहीं सॉल्व कर पाए, तो आपको नेक्स्ट वीडियो में या इसी क्वेश्चन का किसी छोटी वीडियो बना के आपको अपलोड कर देंगे ताकि आपको समझ में आ जाए, कोई समस्या ना होने पाए। और मेरे साथ ऐसे जुड़े रहिए और मस्त होकर पढ़ते रहिए, आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए और शेयर करिए मेरे, मेरे चैनल को और मस्त से पढ़ते रहिए। वीडियो अच्छी लगी हो, थैंक यू सो मच।